हाँ दोस्तों, डायबिटीज़ के पेशेंट्स में क्या न खाएं से ज़्यादा ज़रूरी है क्या खाएं, क्योंकि मैं अपनी प्रैक्टिस में भी बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स देखता रहता हूं। जो पुराने मेरे पेशेंट्स होते हैं उनको तो मैंने ये सारे फंडे समझा दिए होते हैं, परंतु जो नए नए आते हैं मैं उनका देखता हूं कि उनकी डायबिटीज़ मान लिया दस सालों से है, तो दस साल पीछे से मैं उनकी हिस्ट्री लेता हूं तो आज तक उनकी डायबिटीज़ जो है बेशक शुगर कंट्रोल में रही हो, परंतु उनके जनरल जो ओवरऑल जो उनके बॉडी के उनके हेल्थ के हालात हैं वो बद से बदतर होते गए होते हैं। तो ये फिर मैं थोड़ा सा और गहराई में जाता हूँ तो मैं पाता हूँ कि ये जो पेशेंट्स हैं ये क्या खाएं से ज़्यादा ध्यान जो है क्या न खाएं पे देते रहते हैं और पूरे कुपोषित हो जाते हैं। पोषण तो सबको चाहिए, चाहे शुगर है चाहे ना है, चाहे आप फिजिकली एक्टिव हो चाहे ना हो, पोषण तो चाहिए, विटामिन्स तो चाहिए, मिनरल्स तो चाहिए, ट्रेस एलिमेंट्स, प्रोटीन्स, सारी चीज़ें चाहिए। सिर्फ यहाँ पे शुगर नहीं चाहिए, कार्ब्स हमें लिमिट में चाहिए, सिस्टम के साथ चाहिए। तो दोस्तों आज मैं आपको सिद्धांतों के बारे में बताऊंगा कि आपने कौन से सिद्धांत अपनाने हैं डायबिटिक डाइट प्रॉपर प्रोटोकॉल बनाने के लिए। तो दोस्तों इसमें आपने सबसे पहले तो कि साइकोलॉजिकली फ्रस्ट्रेट नहीं होना है कि हम ये भी नहीं खा सकते, हम वो भी नहीं खा सकते। दोस्तों मैं आ गया हूँ, मैं आपको सारे खाने का छूट दूंगा और गारंटी भी लूंगा कि आपकी शुगर बढ़ेगी ही नहीं। अगर बढ़ेगी भी तो वो नॉर्मल रेंज में बढ़ेगी, और अगर नॉर्मल रेंज में भी बढ़ती है तो आपको नुकसान से ज़्यादा जो है तो वो फ़ायदा देगी। तो दोस्तों आपने जो है तो सबसे पहला फिल्टर जो है खाने में क्या लगाना है, वो लगाना है कि आपने ये देखना है कि खाना प्रोसेस्ड कितना है। क्या करना है, सीधा देखना है कि देखो मैं आपको एग्जांपल देता हूं। अगर आपके पास मान लिया मारुति की गाड़ी है, ठीक है, अगर आपने उसमें स्पेयर पार्ट डालना होगा तो क्या आप उसमें टाटा का डालोगे? कोई बात नहीं, ठोक ठाक के डाल भी लोगे तो क्या वो उतना चलेगा जितना जो उसका ओरिजिनल जो उसका था स्पेयर पार्ट? अच्छा, फ्यूल की बात कर रहे हैं। अच्छा, अगर आपकी गाड़ी मान लिया डीजल की गाड़ी है, ठीक है, उसमें आप मिट्टी का तेल डाल देते हैं तो क्या वो गाड़ी चलेगी? ठीक है, चलेगी, पर क्या वो उतनी इफेक्टिवली चलेगी जितनी वो डीजल डालने पे चलनी थी? नहीं चलेगी। क्या वो उतनी लंबी चलेगी जितनी वो उसको जो फ्यूल उसमें डलता है वो डालते तब वो चलती? ऑफ कोर्स नहीं चलेगी। तो दोस्तों हमारी जो ये गाड़ी है, हमारा जो ये शरीर है, ये भगवान जी का बनाया हुआ है, ये नेचर का बनाया हुआ है। तो अब इसमें जो फ्यूल डलेगा, इसमें जो स्पेयर पार्ट दोबारा रिपेयर होने के लिए जो फ्यूल डलेगा, वो जितना नेचुरल होगा उतना वो अच्छा होगा। फिर चाहे वो डायबिटीज़ का पेशेंट है, चाहे वो नॉर्मल पेशेंट है, तो इसमें जो हमें नेचर से डायरेक्ट मिलता है, जितना कम प्रोसेस्ड हो उतना कम प्रोसेस्ड आप खाएं। ऐसा नहीं डायबिटीज़ में ही, अगर आप नॉर्मल पर्सन भी हैं, आपको डायबिटीज़ नहीं भी है, तो भी जितना कम प्रोसेस्ड खाना हो सकता है उतना कम प्रोसेस्ड आप खाना खाएं। फिर प्रोसेसिंग भी देखिए दो लेवल पे होती है, एक तो इंडस्ट्रीज पे होती है और दूसरा हम लोग घर पे करते हैं या हलवाई की दुकान पे होती है या जहाँ भी होटल्स में होती है। तो दोस्तों आपने सबसे बड़ा फिल्टर जो है तो ये प्रोसेसिंग देखने में लगाना है। अब आटा है, ठीक है, वो इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा रिफाइंड है, उसे पैकेट में पड़ा हुआ है, फिर घर लाके भी आप उसको छान रहे हो तो वो कई कितनी आप उस पर अत्याचार ढा रहे हो, उसमें लाइफ उतनी कहाँ बची है, उसमें तो सिर्फ वो ईंधन ही बचा है। और वो ईंधन भी पता कैसे होता है, देखिए मैं आपको बताता हूँ। हमारे खाने में ग्लूकोज बहुतों खानों में जो है तो होता है, किसी में बहुत ज़्यादा होता है, किसी में बहुत कम होता है। और ग्लूकोज का जो और बड़ा रूप होता है, देखिए मैं थोड़ा सा आपको समझाऊंगा, आपको बहुत मजा आएगा, बोर मत होइएगा। तो सबसे छोटा यूनिट जो होता है उसमें जो शुगर बीमारी पैदा करता है तो वो ग्लूकोज होता है, ठीक है। तो ये जो ग्लूकोज होता है, ये जैसे अब दीवार बनानी है, आपने दीवार चुननी है, तो एक तो होगी पूरी दीवार। अब दीवार को तोड़ा जाए सबसे छोटे छोटे यूनिट्स में तो वो क्या होगी, वो होगी ईंट, ठीक है। तो अब ईंट को जोड़ने से, दो ईंटों को जोड़ने से एक रद्दा बनेगा, ठीक है, या चार ईंटों को, दस ईंटों को जोड़ने से एक रद्दा बनेगा। तो वैसे ही दो ग्लूकोज को जोड़ने से क्या है, शुगर बनेगी, ठीक है। शुगर के विभिन्न प्रकार हैं, अब ज़्यादा मैं आपको कहानी नहीं गाऊंगा कि जी आपके जो है दूध में जो है तो लैक्टोज पाया जाता है, फ्रूट्स में जो है फ्रक्टोज पाया जाता है, उतनी कहानी नहीं मैं आपको बताऊंगा। आपको मैं सिंप्लीफाइड करके बताऊंगा कि ये फंडा काम कैसे करता है। तो देखिए ये जो ग्लूकोज है ये सबसे छोटा यूनिट हो गया, दो ग्लूकोज मिलके जो है तो वो शुगर बन के, या आठ दस बीस पचास सौ ग्लूकोज जो है तो मिलके जो है तो क्या बनाएंगे, कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट्स, ठीक है। तो कार्बोहाइड्रेट्स जो है तो हमारे बहुत से खानों में होता है। अब जैसे हम इंडियंस हैं तो हम क्या खाते हैं, चावल दाल खाते हैं, रोटी सब्जी खाते हैं, बेसिक तो खाना यही रहता है। तो अब जैसे जो चावल हैं उनमें कार्ब्स ज़्यादा होंगे, ठीक है। अब जो रोटी है उसमें भी कार्ब्स ज़्यादा होंगे, तो जो हमारा बेसिक जो मील है उसमें कार्ब्स होते ही होते हैं ज़्यादा वाले। तो देखिए अब कार्ब्स में भी तो फंडा है कि कार्ब्स किस लेवल के हैं। अब जैसे हमने बात करी प्रोसेसिंग की, ठीक है, तो प्रोसेसिंग में हम खा रहे हैं रोटी, तो रोटी हम खा रहे हैं अगर मान लिया रिफाइंड आटे की, ठीक है, और वो भी कई दिनों से वहाँ पे पड़ा हुआ है जो भी है स्टोर्स में या दुकानों में, और उसके बाद जो है हम घर लाके उसको दोबारा जो है तो छान रहे हैं। तो फिर हम ये ये जो कार्बोहाइड्रेट खा रहे हैं तो ये कार्बोहाइड्रेट के वो जो सौ या 500 या 200 से जो इनसे ग्लूकोज के मॉलिक्यूल से जो जोड़ के बना होगा वो और ज़्यादा तोड़ा होगा हमने। जो नेचुरल हमें कार्बोहाइड्रेट मिल रहा होगा वो बहुत कॉम्प्लेक्स फॉर्म में होगा। मान लीजिए जैसे 50 ग्लूकोज के मॉलिक्यूल जुड़ के बने होंगे, तो हम जैसे उसको इंजेस्ट करेंगे, उसको खाना अंदर खाएंगे, तो हमारी बॉडी उसको प्रोसेस करेगी, हमारी बॉडी उसको संस्कृत करेगी, हमारी बॉडी उसको जो है डाइजेस्ट करेगी। तो अगर मान लिया आपने जो नेचुरल खाया उसमें मान लिया जैसे 50 ग्लूकोज के मॉलिक्यूल साथ में जुड़े थे, अब ये जो जुड़े हुए होते हैं बड़े मस्त, बड़े इसकी आपको खास बात बताऊं कि ये जो जुड़े हुए मॉलिक्यूल होते हैं ये कभी एब्जॉर्ब नहीं हो सकते। ये जो होते हैं इनको तोड़ना पड़ता है, फिर डाइजेशन इनका करना पड़ता है, फिर धीरे धीरे जो है तो इनका डाइजेशन होता रहता है। अब जैसे मैं आपको बताऊं, ये जैसे हमारे पास लकड़ियां होती हैं, अब ये लकड़ी ऐसी थोड़ी चूल्हे में डाली जा सकती है, तो वैसे ही अगर मान लिया हम पूरा कार्बोहाइड्रेट्स जैसे कॉम्प्लेक्स फॉर्म में खा रहे हैं, जो कम से कम प्रोसेस्ड है वो खा रहे हैं, तो उस कॉम्प्लेक्स फॉर्म में होगा तो बॉडी को सीधा एकदम से नहीं जाएगा, खून में एकदम से नहीं मिलेगा, तो बॉडी को जो है तो उसको डाइजेस्ट करना पड़ेगा। तो इसलिए जो है तो इसमें ये सबसे बड़ा लॉजिक है। अब देखिए जैसे चूल्हे में अगर इतनी बड़ी लॉग्स को जलाना है तो नहीं जला सकते, इनको काटना पड़ेगा, तोड़ना पड़ेगा, फिर ऐसे ही इनको जो है तो चीरना पड़ेगा, फिर इनको चूल्हे में डाल के जला जलाया जा, जा पाएगा। तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है, ये प्रोसेसिंग हम लोग बाहर ही कर दे रहे हैं। पहले इंडस्ट्री में क्या कर रहे हैं, वो जो बाहर की उसकी छाल टाइप है जो, या चोकर बोले उसकी, वो बाहर ही निकाल दे रहे हैं। फिर वो जो अंदर का बच गया, अब देखिए, अब जैसे पहले ही इसको तोड़ दिया, मान लिया 50 थे तो इसको 25 पहले ही कर दिया, या मान लिया दो डबल कर दिया, जैसे आधा काम कुल मिला के जो है तो वो आसान कर दिया डाइजेस्टिव सिस्टम का। फिर आगे चल के जो है तो इसको और इसमें से जो भी फाइबर था उसको निकाल लिया, फिर इसको जो है तो और छोटा कर लिया, अब 25 थे तो 12.5 कर लिया मान लिया, ठीक है। अब अब वो चीज़ हमने मान लिया खा ली, वो रोटी हमने खा ली, तो वो जो होगी तो बॉडी को उतना डाइजेस्ट नहीं करनी पड़ेगी वो तो फिर पता कैसे, देखिए आपको फिर एग्जाम्पल देता हूँ। जैसे पहले मैंने ईंट का एग्जाम्पल दिया था कि अब ईंट पूरी दीवार थोड़ी कहीं लगाई जा सकती है, वो ईंट ईंट करके लगानी पड़ेगी। वैसे ही जो है तो बॉडी में जो है तो ये पूरा इकट्ठा कार्बोहाइड्रेट थोड़ी खून में मिलेगा, उसको तोड़ना पड़ेगा सिंगल यूनिट में, ग्लूकोज में बिल्कुल। तो फिर उस तोड़ने के लिए जो है तो टाइम लगेगा, ठीक है, बॉडी को उस पर काम करना पड़ेगा। और अगर आप प्रोसेसर जो बाहर से ही, अब मान लिया इसको और तोड़ दिया, रिफाइन कर दिया, तो शुगर ही बना लिया, तो शुगर तो सिर्फ लगभग दो मॉलिक्यूल होते हैं, तो दो को तो तोड़ने, वो तो मुंह में ही टूट जाता है, वो तो हमारे जो सलाइवा होता है उसमें जो टाइलिन होता है जो वही उसको डाइजेस्ट कर देता है, तो मुंह में ही डाइजेशन होना शुरू हो जाता है और एकदम से जो है तो वो शुगर को स्पाइक कर देता है। तो यहाँ पे सवाल ये है कि हमने शुगर को एकदम से स्पाइक नहीं होने देना है। तो हमने देखिए पहला फिर प्रिंसिपल आ गया लॉजिक, इसमें मैंने आपको समझा दिया कि प्रोसेस्ड, हाईली प्रोसेस्ड फूड क्यों नहीं लेना है, चाहे वो फिर इंडस्ट्रीज में प्रोसेस्ड हो चाहे फिर वो घर में प्रोसेस्ड हो, क्योंकि वो सिंप्लीफाइड हो गया होता है। वो जो है तो वो बिल्कुल वो लकड़ियां जैसे मैंने बताई वो जलाने के लिए बिल्कुल तैयार होता है और जैसे ही उसको लिया जाता है वो एकदम से ब्लड में शुगर को बढ़ा देता है। और अगर मान लिया वैसे कॉम्प्लेक्स फॉर्म में खाया होता तो बॉडी को उसको धीरे धीरे डाइजेस्ट करना पड़ता, फिर वो टूट टूट के थोड़ा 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 निकलता, फिर वो निकलता भी जाता, बर्न भी होता जाता। उतना कर तो बॉडी को नॉर्मल एक्टिविटीज़ करने के लिए, अब दिल धड़क रहा है और बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं तो 10-20% तो उसमें भी खर्च होता है। ऐसा नहीं सारा जो है तो फिजिकल एक्टिविटीज़ में ही खर्च होता है। हाँ, बहुत सारा जो चंक है उसका वो फिजिकल मस्कुलर एक्टिविटी में जो है तो वो खर्च होता है, बाकी तो नॉर्मल जिंदा भी तो है शरीर, वो भी तो खा रहा है, तो उतना उतना जो है तो वो उसमें बर्न करता रहता है। तो पहला सिद्धांत आप समझ लीजिए कि आपने हाईली प्रोसेस्ड जो खाना है वो नहीं खाना है, ठीक है। उसमें आपने, आप बोलेंगे कि डॉक्टर ने पहले बोला कि क्या खाना है वो मैं बताऊंगा अब दोबारा, तो दोस्तों ये फिल्टर लगाना है आपने, फिर उसके बाद जो फिल्टर होके निकलेगा वो आपने खाना है। अब जैसे मैंने पहले बोल दिया कि जो आपने जो भी जैसे ओवर प्रोसेस्ड है इंडस्ट्री में है, चाहे कहीं पे भी या घर पे है, चाहे ढाबे में है, चाहे जहाँ भी है, वो आपने नहीं खाना है। अब उसके बाद क्या बच गया, आप देखिए आम कोई प्रोसेस्ड है, मीठा है, खाइए, परंतु फिर दूसरी चीज़ क्या आती है, कीमत चुकाइए। जो भी आपने खाना है, अब ऐसा नहीं कि आपने परहेज वाला खा लिया, आपको जो नेचर से डायरेक्ट मिलता है खाना उसको आपने मिनिमम प्रोसेस करके खा लिया। अब मान लिया सलाद ही है, खीरा ही है, कुछ भी है, आपने उसको धोया, काटा और खा लिया, तो वो तो डायरेक्ट नेचर से आपने बहुत अच्छा किया उसको, परंतु बर्न तो उसको भी करना पड़ेगा, कीमत तो उसकी भी चुकानी पड़ेगी। कहीं पे भी है, देखिए जैसे इस दुनिया में है, हमें दो बार कीमत चुकानी पड़ती है। एक तो हम जो दुकानदार को चुकाते हैं वो कीमत, और दूसरा जो है तो नेचर को हमने उस जो नेचर ने हमें वो चीज़ दी है इतनी सारी चीज़ों से भरपूर, उसकी कीमत चुकानी पड़ती है। तो दोस्तों अगर मान लिया आप आम खा लेते हो, अगर आप मान लिया कोई भी मीठा केला खा लेते हो, तो बेशक इनमें शुगर होती है, बहुत ज़्यादा होती है, परंतु इनको आप एक प्रोटोकॉल बना लो, वो मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपने मान लिया दो आम खा लिए तो भाई तीन किलोमीटर पैदल चलना ही चलना है, ठीक है। अगर आपने मान लिया दो केले खा लिए तो तीन किलोमीटर पैदल चलना है, तो उसकी कीमत चुक गई, अपने खाने का खाना हो गया और वो अपने को एनर्जी मिल गई। सबसे बड़ी चीज़ देखो इससे फिर क्या होती है, आप देखिए बात कर रहे थे हम के जो डायबिटीज़ के पेशेंट होते हैं वो समय के साथ जो है उनकी हेल्थ जो है तो डिटीरियोरेट करती जाती है, डिक्लाइन करती जाती है, तो वो नहीं करेगी।
एक तो देखिए इनसे ढेर सारे आपको विटामिन्स मिलेंगे, मिनरल्स मिलेंगे, पूरा पूरा पैकेज मिलेगा। और दूसरा जो है तो देखिए ताकत जो आती है वो खाने से नहीं आती है। ताकत जो आती है, ताकत जो खाना होता है वो that is not power, that is potential power. अब देखिए बंदूक में गोली भरी हुई है तो वो जब तक उसको चलाएंगे नहीं तब तक उसका कोई फायदा नहीं होता है। तो अगर मान लिया आप जब तक वो खाना खा रहे हैं और वो जमा ही हो रहा है तो आपने जैसे पिछले वीडियोज़ में देखा तो वो फिर बीमारी ही बना रहा है। और अगर आप उसको बर्न कर रहे हैं तब उससे ताकत बनेगी। अब गाड़ी में पेट्रोल डाल दिया, टंकी फुल कर दी, अगर उसको जलाएंगे नहीं तो गाड़ी को पावर कैसे मिलेगी, गाड़ी को चलेगी कैसे गाड़ी, ठीक है ना। तो वो तो फिर पेट्रोल ही डालते रहे, पेट्रोल ही डालते रहे तो, तो उसमें जमा होता रहेगा और वही उस गाड़ी को जलाने का कारण बन जाएगा, ठीक है। तो वैसे ही बॉडी में भी अगर आप सारी चीज़ें ठूंसते गए तो फिर वो जमा होती जाएगी। अगर उसकी आपने कीमत नहीं चुकाई, उसको बर्न नहीं किया तो फिर वो आपको बीमारी ही लगाएगी। और अगर आपने उसको बर्न कर लिया तो उससे आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा, उससे आपको ताकत मिलेगी और आप और ज़्यादा बर्न कर पाएंगे और आपका पेनक्रियास भी जो है ना वो और इफेक्टिवली काम करेगा। जब आपको आप ऐसी चीज़ें खा रहे होंगे जो नेचर से डायरेक्ट मिल रही है, उसमें ढेर सारे मिनरल्स, विटामिन्स, ट्रेस एलिमेंट्स होंगे जो कि इंसुलिन बनने के लिए भी तो कच्चा माल है। अब देखिए कोई भी शरीर में कोई काम हो रहा होता है, कोई भी हार्मोन्स बन रहे होते हैं, उनको भी तो कच्चा माल चाहिए ना भाई। अब वो थोड़ी ऐसे ही बन जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें जो होगी उनको कच्चा माल भी देंगी। परंतु इसमें एक फिल्टर आपने बहुत बड़ा, जो कि वैसे मेरे को पहले नंबर वन पे देना चाहिए था, तो थोड़ा आपको बोरिंग हो जाता है वीडियो, तो इसलिए मैं इसको लास्ट में दे रहा हूँ। एक चीज़ आपने सबसे पहले कंसीडर करनी है, एक फिल्टर और लगाना है कि क्या आपकी डायबिटीज़ जो है तो कंट्रोल्ड है कि नॉट कंट्रोल्ड है, ठीक है। अगर आपकी डायबिटीज़ कंट्रोल्ड है तो आपके लिए ये सारी चीज़ें हैं कि आप नेचर से जो भी चीज़ें मिलती हैं, जो भी सब्जी है, जो भी फल है, जो भी अनाज है, जो आपको नेचर से डायरेक्ट मिलता है, ताज़ा ताज़ा आपने पीसा, आपने बिना छाने मिनिमम प्रोसेस के साथ जो भी बनाया उसको खाओ। बस उसका थोड़ा सा glycemic index समझना है, वो मैं अगले वीडियोस में बताऊंगा कि किसी में शुगर ज़्यादा होगी तो उसको कैसे स्मार्टली खाना है, किसी में शुगर बहुत कम होगी तो इसको कैसे आपने ज़्यादा भी खा लेना है। अगले आने वाले वीडियोज़ में मैं बताऊँगा कि कैसे, जैसे किसमें कितनी ज़्यादा, जैसे अब वो होता है ना फ्यूल होता है ना, एक होता है पेट्रोल, एक होता है डीजल, एक होता है मिट्टी का तेल, एक होती है लकड़ियां या घास फूस, तो एक होता है लकड़ियां। अब आग तो इससे भी जलेगी, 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 परंतु पेट्रोल जो है तो एकदम से पटाख करके आग पकड़ेगा, डीजल जो है थोड़ा सा धीरे पकड़ेगा, मिट्टी का तेल और धीरे पकड़ेगा, घास फूस जो है तो उसको तो सुल, सुलगाना पड़ेगा, और लकड़ी जो है तो इसको तो फिर थोड़ा और टाइम लगेगा। तो वैसे ही हमारे खाने भी होते हैं, तो वो उस बेस पे जो है तो एक फंडा बन निकल के आता है कि glycemic index. अब जैसे अगर बोलें तो इसका बर्निंग इंडेक्स, तो पेट्रोल का जो है तो बहुत ज़्यादा बर्निंग इंडेक्स है, लकड़ियों का जो है तो सबसे कम है। वैसे ही हमारे खाने में जो हमें नेचर से डायरेक्ट मिलते हैं, देखिए प्रोसेसर की तो हम बात ही नहीं कर रहे हैं, डब्बा बंद, बोतल बंद, पैकेट बंद, हम किसी चीज़ की बात नहीं कर रहे हैं। हम कर रहे हैं जो हमें नेचर से डायरेक्ट मिलता है, फल, सब्जियां, अनाज, पनीर, दूध, जो भी है, मीट, मछली, अंडा, सब ठीक है। उसमें हमने ये फिल्टर लगाना है, उसमें हमने ये समझना है। मेरे आप व्यूअर्स हैं, आप बहुत डिसिप्लिन्ड हैं, आपने इस वीडियो को यहाँ तक देख लिया है, तब तो आपको आगे चल के बहुत मज़ा आने वाला है। अपने बीस, तेईस, तेईस साल के 23 इयर्स की जो मेरी मेडिकल की प्रैक्टिस है, मेडिकल का तजुर्बा है और दिन रात से जो मैंने मज़ा ले लेके इस मेडिसिन को समझा है, वो मैं सारे आपको ऐसे सिंप्लीफाइड एग्जांपल्स के साथ मैं आगे बताने वाला हूँ। डेली एक वीडियो डालूंगा आप लोगों के लिए, चाहे कुछ भी होगा। अगर मैं मान लिया स्टूडियो में नहीं भी आ सकता तो मैं आपको चाहे चलता चलता एक हेल्थ ब्लॉग ही बनाऊंगा। मैं डेली आप लोगों के लिए एक वीडियो बनाऊंगा और अपना तजुर्बा आपको जो है तो दूंगा और आपको बहुत सारा बेनिफिट फ्री मैं इस चैनल पे दूंगा। बहरहाल बात करते हैं इसकी कि इंडेक्स जो हमारा, जैसे इसमें बर्निंग इंडेक्स था, कोई चीज़ बहुत ज़्यादा बर्न होती है, जैसे पेट्रोल एकदम से आग पकड़ता है, ये जो लकड़ियां हैं ये धीरे धीरे जलेंगी। अब मान लिया पेट्रोल आप चूल्हे में डाल दोगे तो बावर्ची भी जल जाएगा, सब खाना तो जलेगा ही जलेगा। अगर वहां पे लकड़ियां डालेंगे तो वो खाना भी पकेगा, बावर्ची भी नहीं जलेगा और जीवन का बहुत आनंद आएगा और लंबे समय तक चलेंगे। बहरहाल हम बात कर रहे थे glycemic index की, तो वो आपको मैं अगले वीडियो में समझाऊंगा कि खानों में ये चीज़ कैसे असेस करनी है। अब ये तो हर कोई समझ सकता है कि पेट्रोल जल्दी जलेगा, तो खानों में ऐसे क्या खाने हैं जिनमें जो है तो उस टाइप का ये होगा। अब जैसे जो अब प्रोसेस्ड की बात करें तो जो हाईली प्रोसेस्ड खाने होते हैं वो पेट्रोल की तरह होते हैं, इसलिए उनको तो हम लोग खाएंगे ही नहीं। जो भी हमारे डायबिटीज़ के पेशेंट हैं, डिसिप्लिन पेशेंट्स हैं, वो वो चीज़ें खाएंगे ही नहीं। अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं, जितना ज़्यादा आप अफोर्ड कर सकते हो नेचुरल ही चीज़ें खाएंगे, ठीक है। तो ये तीसरा जो आपने फिल्टर लगाना है तो ये लगाना है। देखिए पहला हो गया प्रोसेस्ड, दूसरा हो गया कि कीमत चुकानी होगी, फिजिकल एक्टिविटी करनी होगी, अगर कुछ ऐसा ज़्यादा मीठे वाला खा लिया, ठीक है, ज़्यादा मीठा आम खा लिया, मीठा केला खा लिया, तो आपने जो है तो फिजिकल वर्कआउट करना है, वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा। और तीसरा पॉइंट हमारा था कि दो तरह की डायबिटीज़ आप कंसीडर करके चलना, दो तरह के डायबिटीज़ नहीं, दो तरह के केसेस, दो तरह के हालात आप कंसीडर करके चलो। एक डायबिटीज़ होगी जो कंट्रोल्ड है, जिसमें शुगर जो है हमारी कंट्रोल्ड है हमारे पेशेंट की, और एक जो होगी वो नॉट कंट्रोल्ड है। तो जो नॉट कंट्रोल्ड वाले जो हमारे पेशेंट्स होंगे उनमें जो है तो जो चीज़ें हमें नेचर से डायरेक्ट भी मिलती है उनमें हम थोड़ा सा फिल्टर और बारीक कर देंगे, और जिनमें जो है तो कंट्रोल्ड है वो जो है इन सारी चीज़ों का आनंद ले सकते हैं थोड़े से ये दो फिल्टर लगा के। परंतु जिनमें शुगर कंट्रोल नहीं है, जिनमें शुगर ढाई सौ है, तीन सौ है, चार सौ है, पाँच सौ है, उनमें तो थोड़ा सा कर्फ्यू लगाना पड़ेगा। फिर कर्फ्यू लगाने के बाद जैसे कंट्रोल आ जाए तो फिर वो भी इस कैटेगरी में आ गए, कंट्रोल्ड वाली कैटेगरी में, तो वो फिर वही आगे बात की नेचुरल चीज़ें खा लें और ज़रूर खाएं और उनको बंद कर लें। तो उनमें बस दो चीज़ों का ध्यान रखें, जो भी चीज़ें स्वाद में मीठी हैं, चाहे वो मीठा आम है, ये कर रहा हूँ मैं बात नॉन कंट्रोल्ड की, जिनकी शुगर जो है तो डेढ़ सौ के नीचे नहीं आई हुई है, कंट्रोल्ड नहीं है खाना खाने के बाद, ठीक है, उनकी बात कर रहा हूँ, सबकी बात नहीं कर रहा हूँ, सबको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, सब जो है तो नेचर से डायरेक्ट जो मिलता है उसको खा सकते हैं, बशर्ते कीमत चुकाएं। परंतु जिनकी शुगर कंट्रोल्ड नहीं है वो जो है तो स्ट्रिक्ट कर्फ्यू लगाएं, जितनी भी चीज़ें स्वाद में मीठी हैं वो बिल्कुल फिलहाल ना खाएं, और दिल छोटा ना करें, आगे आपको छूट मिलेगी, ठीक है। तो फिलहाल ना खाएं, पहले मिशन बनाएं कि हमने इस कैटेगरी में आना है, कंट्रोल्ड कैटेगरी में आना है, हमने पहले शुगर को कंट्रोल करना है, फिर हमने सारी उम्र खाना है, हमने कीमत चुकानी है। और हमारी ही क्या बात है, आपकी ही क्या बात है, डायबिटीज़ के पेशेंट की ही क्या बात है, सबको कीमत चुकानी पड़ती है, देर भले ही हो जाए, देर सवेर सबको कीमत चुकानी पड़ती है दोस्तों। तो आपने इसमें कोई डिप्रेशन में आने की कोई ज़रूरत नहीं है कि अब हम जी ये भी नहीं खा सकते, वो भी नहीं खा सकते, वो कोई भी नहीं खा सकते। अगर आप जागरूक हैं तो देख लेना, आप जितने भी जैसे सेलिब्रिटीज़ होते हैं, बड़ी बड़ी एड्स कर रहे होते हैं चीज़ों की और ख़ुद वो चीज़ें नहीं खाते होते हैं। तो किसी ने भी अगर फिटनेस को पाना है, अगर बड़े गोल को अचीव करना है, तो बहुत सी चीज़ें दोस्तों छोड़नी भी पड़ती हैं। तो आप छोड़िए और उससे आपको कई गुना ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। ऐसा नहीं सिर्फ डायबिटीज़ में ही, हर वीडियो में मैं बोलता रहता हूँ कि इस चीज़ को फॉलो करने से आपको ऐसा नहीं कि सिर्फ डायबिटीज़ में ही फ़ायदा मिलेगा, आपको ओवरऑल हेल्थ में, हर चीज़ में आपको जो है तो इस फंडे को फॉलो करने का जो है तो फ़ायदा मिलेगा। अब प्रोसेस्ड फूड अगर मान लिया कोई हार्ट का पेशेंट खाता है तो उसको भी तो नुकसान होगा। प्रोसेस्ड फूड अगर कोई गैस वाला पेशेंट खाता है उसकी भी अंतड़ियों में फंस जाएगा वो, ठीक है। अगर कोई कॉन्स्टिपेशन का पेशेंट खाता है तो इन चीज़ों से तो कॉन्स्टिपेशन दुनिया भर की बढ़ेगी। तो ये जो सिद्धांत है वो सबके लिए सेम है, आप टेंशन ना लीजिए, आप बस जुड़े रहिए मेरे साथ, सब्सक्राइब कीजिए हमारे इस चैनल को, लाइक कीजिए हमारी इस कोशिश को और कमेंट नीचे जरूर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।